नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
क्या शुभ नाम है जी आप जी का?
Sikh Labh Singh जी तूर।
सर कहाँ से आए हैं आप?
मैं लुधियाना से आया हूँ जी।
सर क्या काम करते हैं आप?
मैं अब रिटायर्ड हूँ, पेंशनर हूँ। पहले मैं डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर था, पंजाब गवर्नमेंट में, पंजाब एजुकेशन सर्विस में अपनी नौकरी की है सारी, जिसमें मैं तीस साल नौकरी की है। कर्मचारी भी रहा हूँ, अधिकारी भी रहा हूँ। और इकतीस तीन सत्त को मैं फरीदकोट ज़िला से डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर रिटायर हुआ हूँ।
सर परम संत satguru rampal ji महाराज की शरण में आने से पहले आप कौन सी भक्ति करते थे?
उससे पहले मैं बहुत भक्ति की है, कई प्रकार की भक्ति की है, क्योंकि मेरे घर में कुछ ऐसी बातें थी कि पहले मेरे बाबा जी की लत खड़ी हो गई, फिर मेरे पिताजी की लत सूख गई और उसके संगल लगे, पागल हो गया था। वो थानेदार हैं, दिल्ली पुलिस से रिटायर हुए हैं चालीस साल की सर्विस के बाद, उनको राष्ट्रपति मेडल भी मिला हुआ है। और उसके बाद दो, दो एक उन्नीस सौ नब्बे में मेरे को अधरंग का अटैक हो गया, तो मेरी टांगें भी खड़ गई। उसके बाद फिर मैं कभी किसी के पास, कभी किसी के पास, कभी किसी के पास, झाड़ा लगाने वालों के पास, संतों के पास, सभी जगह घूमा, इसलिए कि ये बीमारी मेरे से आगे नहीं जानी चाहिए। तो उसके बाद ये बीमारी का कोई भी इलाज नहीं हुआ। उन्नीस सौ पचानवे में दोबारा अटैक हो गया। एक मैंने संत किया, उससे मैं मुसलमानी कलाम लिया, जो अपने धरती पर अवतार जो है गुरु जी की लिखी हुई किताब उसमें भी शामिल है, जो है सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहू अकबर। उसने ये नाम मेरे को दिया था और उसको मैं दिन रात कमाया। उसके साथ मेरे में बहुत रिद्धि सिद्धि पैदा हो गई। और मैं जैसे गुरुजी बोलते हैं कि फिर मैं जो मेरा भक्ति मैंने करी थी मैं बांटने लग गया। तो उसके साथ क्या हुआ कि मेरा जो है जीवन सारा ही बर्बाद हो गया, क्योंकि लोगों को तो मैं सब कुछ कह रहे जैसे गुरु गुरबाणी में लिखा है रिद्ध सिद्ध अवरा साध, तो मैंने जो सिद्धि कमाई थी या रिद्धि कमाई थी वो तो मैं लोगों को बांट दी और अपना शरीर गाड़ लिया।
सर परम संत satguru rampal ji महाराज की शरण में कैसे आए आप?
हाँ जी, मैं पहले देखो गुरुद्वारा में भी जाता था, मंदिर में भी जाता था, मगर वहाँ पर जाने से मेरे को कोई शांति नहीं मिलती। मैं बहुत संतों को मिला, क्योंकि दुखी परिवार था, परिवार के सुख के लिए मैं सभी जगह ढूंढा। जो जो हमारे चोलेदार संत सजे हुए हैं, अपने आप संत सजे हुए हैं, क्योंकि जहाँ पर पता चला गुरुजी से कि संत क्या होता है, कि संत की करनी क्या होती है, और गुरबाणी में भी लिखा हुआ है। तो मैं जहाँ आने के लिए बहुत तत्पर हुआ, जब मेरे दोस्त इस अपने गुरमुख सिंह जी ने मेरे को बताया कि भाई मैं कहा तू कहाँ गया था, मेरी खबर लेने भी नहीं आया अस्पताल में, मैं मर रहा था, तू मेरे मरने के बाद ही आ जाना था। तो इसने बताया कि मैं तो भाई जिसको आपा ढूंढते थे वो दोनों जाने, वो संत मेरे को मिल गया। मैं कहा अच्छा तेरे को मिल गया। तो हम, हम हमेशा ही राजनीति की बातें करते रहते थे, घर वाले भी दुखी हो जाते थे, हम दिन पर रात लगे रहते थे। जब इसने मेरे को आकर, हम मोटर पे बैठे थे, धूप निकली हुई थी, दिसंबर का महीना था, इसने मेरे को बताया कि Satguru Rampal ji Maharaj तत्ववेत्ता संत अब बरवाला में आए हुए हैं। जब मैंने सुना, मैं क्या उनकी क्या मतलब आपको कैसे लगा, आपको कैसे जाना कि वो पूर्ण संत हैं? तो उसने इसने मेरे को कहा कि ये किताब पढ़ ले। तब तब जो भक्ति सागर को संकेत था वो सिर्फ बीस तीस पन्ने का ही था। तो जब मैंने पहले मैं कहा भी तू चुप कर जा, मैं तेरी कोई बात नहीं सुननी, मैं उसी वक्त सारा पढ़ लिया। तो मेरे आंसू चल पड़े, रोने लग गया मैं। मैं कहा अच्छा परमात्मा, मेरे सारा कुछ टूटने के बाद ही तूने मेरे को मिलना था। तो जब इसने सारा कुछ मेरे को बता दिया कि ऐसा ऐसा है, वहाँ पर ऐसा है, मैं ऐसे गया था, क्योंकि इसके साथ ठगी हो गई थी, वो ठगी के पैसे लेने के लिए आया था, उसने पैसे तो क्या देने थे, ये गुरुजी के पास है और आप ही ठगा गया। तो मेरे को इसने जब सारी बात बताई तो मैंने हौसला करके इसको कहा, क्योंकि मैं तो मंजे पे लेटा हुआ था, मेरे सारे ट्रक गुजर गया था, ये सब प्लेटें प्लेटें पड़ी हुई थी, ये छाती भी टूटी हुई थी, सब पीछे भी टूटा हुआ था, सब टांगें टूटी हुई थी, ये सब हाथ टूटे हुए थे। तो मैं गुरमुख जल्दी से जल्दी ले चल, मरने से पहले ले चल। तो ये गुरमुख सिंह मेरे को आठ जनवरी 2005 को गुरुजी के पास ले आया। गुरुजी के पास जाने से पहले ही मैंने कहा भी पहले मेरे को नाम दवा कहाँ से मिलता है, तो हमने नाम लिया। नाम भी मेरे को मालिक ने अपने हाथों से दिया। तीनों नाम गुरुजी देते हैं, तीनों नाम अपने हाथों से मेरे को दिए, अपना प्याला आप पढ़ाया और अपना आशीर्वाद तो देना ही था गुरुजी ने, मेरे मालिक ने। जब मैं जहाँ आया बंदी छोड़ Satguru Rampal ji Maharaj जी जी का मैंने जब दर्शन किया तो आपने सच करके जाना, मेरे से ऐसे ऐसे लगा जैसे एक हज़ार भूत निकल गया हो और मैं बिल्कुल शांत हो गया। जब गुरुजी ने मेरे को Satguru Rampal ji Maharaj जी ने जो प्याला पढ़ाते हैं पहली बारी, वो हाथ से पढ़ाया और आशीर्वाद दिया, तो मेरे बिल्कुल मैं शांत हो गया। और जो हड मेरे टूटे हुए दुख रहे थे, दर्द हो रहा था, कोई दर्द नहीं था, शरीर में बिल्कुल शांति आ गई। और मालिक ने बताया, बच्चा तेरे को पहले भी मैं बचाता रहा हूँ, जब तेरे एक्सीडेंट हुए थे और जब तेरे को अधरंग हुआ था, तो अब भी मैंने तेरे को बचाया है, तेरे को satlok लेकर जाना है। Satguru Rampal ji ने जब ये बात कही कि तेरे को satlok लेकर जाना है, तो मैंने गुरुजी से बताया, गुरुजी मैं अब जब मेरा एक्सीडेंट हुआ तो मैं रब को बहुत गाली निकाली, अरे मेरे से अब क्या करना है, अब तो मैं तुर फिर भी नहीं सकता, क्योंकि ये सज्जी हाथ में डोंगा मेरे हाथ में होता था, उससे चल फिर सकता था, क्योंकि अधरंग से ये लत कमज़ोर हो चुकी थी। तो फिर मेरे को गुरुजी बोले, बेटा कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ तेरे को। मैंने कहा गुरुजी मेरा तो कुछ भी नहीं रहा मेरे में। कहने तेरे पास सब कुछ है, तेरे हाथ में पूछड़ आ गया। जब पूछड़ आ जाता है तो बाल्टी भी मिल जाती है, लज भी मिल जाती है, और जल का जो कुआं है उससे बाल्टी भर के आती है। तेरे को बच्चा संसार सुख दूंगा, माया दूंगा, तेरे को जो भक्ति है तेरी इसको कामयाब करके तेरे को satlok लेकर जाऊंगा बच्चा, किसी चीज़ का फिक्र नहीं करना। Satguru Rampal ji Maharaj जी ने ऐसा आशीर्वाद दिया कि उस दिन से मैं मुड़ के पीछे नहीं देखा।
सर, पहले आप मंदिर जाते थे, गुरुद्वारे जाते थे, झाड़ फूक करने वालों के पास जाते थे, और आपने एक मुसलमान गुरु भी धारण किया था, उसके पास भी आप जाते थे, लेकिन वहाँ आपको कोई लाभ नहीं मिला।
नहीं मिला।
उसके बाद आप परम संत Satguru Rampal Ji Maharaj की शरण में आए, उन्होंने आपको नाम दिया, भक्ति दी। तो जो भक्ति Satguru Rampal Ji Maharaj ने आपको दी है, उस भक्ति का आपको क्या लाभ मिला?
मेरे को पहले तो फिजिकल लाभ बहुत मिला, क्योंकि मैं तो मरना ही था, क्योंकि मेरा शरीर में कुछ भी नहीं है, टूटा हुआ सारा अंग अंग टूटा हुआ है। Satguru Rampal ji मेहर के साथ इन्होंने ऐसा मेरा शरीर बना दिया। गुरुजी बोले थे कि बच्चा तेरा शरीर मैं वज्र बना दूंगा, ऐसा बना दूंगा कि दुनिया देखेगी, और वो दिन दूर नहीं जब मैं दोबारा चलने लगूंगा। मेरे मालिक की ऐसी रजा हो रही है। और जो आर्थिक फ़ायदा हुआ है उसका तो कुछ कहना ही नहीं है। एक दफ़ा की मैं बात बताता हूँ कि मैंने आ, मेरी बदली कर दी, सारे जो मैं मोगा ज़िले में नौकरी करता था, सारे एमएलए हरे हुए और जीते हुए रल गए। मंत्री को कह दिया कि इसको अपन लेक्चरर लगाना है, मेरे को डाइट में लेक्चर लगा दिया इन्होंने, जबकि वहाँ मेरी पोस्ट भी नहीं थी। इन्होंने ऐसा कर दिया मेरे के मेरे साथ। जब मैं गुरुजी के पास, बंदी छोड़ Satguru Rampal Ji Maharaj के पास आया तो बोले आगे डीओ साहब। मैं कहा महाराज हे सच्चे पातशाह, आपका बच्चा अब डीओ नहीं रहा, मास्टर बना दिया गया हूँ। गुरुजी ऐसे होकर बैठ गए और बोले मेरा बच्चा डीओ है, डीओ ही रहेगा, दुनिया की कोई ताकत इसको डीओ से नहीं हटा सकती। और जब मैं वापस गया, आपने बड़े मतलब मैं गर्व से कह सकता हूँ और सबको गर्व से सुना सकता हूँ कि जाते को मेरे को डीओ फुल के ऑर्डर आए पड़े थे, तो पहले मैं डिप्टी डीओ था।
फिर उसके बाद ये तो मेरे मान लो ये हुआ, उसके बाद जो मेरे केस थे वो सारे मेरे ख़त्म हो गए और मेरी पेंशन जो थी, क्योंकि ये बादल सरकार है जो, इनके साथ मेरा झगड़ा चलता ही रहा जितनी देर ये सरकार में आते रहे। तो फिर क्या हुआ, मेरी पेंशन 15 मार्च 2007 को बन के सारे आ गए, मेरे बेनिफिट सारे आ गए और इकतीस इकतीस तीन सात को मैं रिटायर हो गया और अपने घर बड़े ऑनर से मेरे को डीसी ने और जो एडीसी था उसने घर में भेजा और मेरे सारे स्कूलों ने और मेरे सारे अफसरों, स्कूल अफसरों ने और जो हमारा सेक्रेटरीट था उन अफसरों ने मेरे को इतनी बड़ी पार्टी दी कि दो पार्टी दी, दो दिन एडीसी साहब मेरी मतलब पार्टी में बैठे रहे। तो ये कोई छोटी बात नहीं, एक मैं सिर्फ छः महीने वहाँ पर काम किया था, छः महीने में परमात्मा ने मेरे को ऐसा बना दिया वहाँ पर, क्योंकि लोग दस परसेंट लेते हैं, मैंने करोड़ों रुपया बांटा सर्व शिक्षा अभियान का, जिसमें से मैं एक पैसा भी गली वाला लेने ले, लेके नहीं देखा। और परमात्मा ने ऐसी मेरी रजा करी है मेरे पर, बंदी छोड़ Satguru Rampal ji Maharaj के आशीर्वाद से मैं अपने ऑनर के साथ अपने घर रिटायर होकर आया।
सर अभी जैसे आप बता रहे थे कि आप किसी संत को ढूंढ रहे थे, तो आपके मित्र ने बताया कि जिस संत को हम ढूंढ रहे थे हमें वो संत मिल गया है, तो किस संत को ढूंढ रहे थे आप?
हाँ, वो मिल गया जी। हम उस संत को ढूंढ रहे थे जो पूर्ण हो और पूर्ण नाम दे, वो नाम दे। हमारे यहाँ पंजाब में गुरु नानक देव जी को सबसे बड़ा गिना जाता है और उसी के बारे में कहा जाता है कि गुरु नानक ही एक अकेले हैं जो sachkhand को गए हैं और sachkhand जब भेजने वाला संत हमें चाहिए, जो वो संत चाहिए जो हमको वो नाम दे जिसको जप कर गुरु नानक देव जी sachkhand में गए थे। और परमात्मा Satguru Rampal ji Maharaj में वो सभी गुण मौजूद हैं। हमको जब जब हम जहाँ आए कहने लो बेटा पहला नाम दिया तो हमने आपको बता दिया कि मेरे को क्या क्या आशीर्वाद दिया। जब दूसरा नाम दिया कहने बेटा ये वो नाम है जिसको सिख लोग सतनाम कहते हैं। फिर तीसरा नाम दिया जब तो गुरुजी बोले, मेरे साथ गुरमुख दास भी थे, कि बेटा लो सिख जगत में गुरु नानक के बाद आज आपको ही तीसरा नाम मिला है। तो हम गदगद हो गए और जाकर इतना रोए और गुरुजी के पास भी रोते रहे, रोते रोते चले गए कि हम इतने भाग्यशील हैं, इतने कर्मवंत हैं और हमारा शरीर तो सारा टूटा पड़ा है कि हमको ऐसे संत मिल गए, ऐसे परमात्मा मिल गए कि जेड़े हमको अब कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, हम ज़रूर जाएंगे। हमको सौ परसेंट, एक सौ एक परसेंट यकीन हो गया कि हम ज़रूर satlok जाएंगे।
सर जैसे अभी आप बता रहे थे कि आपको सतनाम मिला, आपको सारनाम मिला, और आप बता रहे थे कि अभी गुरु ग्रंथ साहिब में भी उन सब नामों का जिक्र है, जो नाम नानक जी ने जपे थे, और परम संत Satguru Rampal ji Maharaj ने आपको कहा कि आपको वो नाम दिया है जो पूरे सिख समाज में या तो कभी नानक जी ने जाप किया था या फिर आपको मिला है।
हाँ जी। हाँ जी,
तो क्या इसका क्या, कहाँ से इसका वर्णन है? गुरु ग्रंथ साहिब में है या किसी और ग्रंथ में है, कहाँ इसका उल्लेख मिलता है?
ठीक है जी। हाँ जी, देखो हमारे सिख जगत में पहली बात तो ये कहते हैं कि परमात्मा निराकार है, निरंकार है। तो जब गुरुजी से मेरे को ज्ञान मिल गया और मैं रिटायर हो गया तो मैं गुरु ग्रंथ साहब की चार सैंचियाँ लेकर आया। चार सैंचियाँ लेकर आया तो मैं तीन साल उसकी खोज करी कि जो परमात्मा कहते हैं, गीता में बताते हैं, वेद में बताते हैं, क्या वो बात सच है कि पर, गीता में लिखा है कि तीन परमात्मा हैं और उसका तीन नाम है जपने के भी, ओम तत् सत। तो हमारे कहाँ लिखे हुए? जरूर लिखे होंगे, क्योंकि गुरु नानक को भी सब पता होगा जी। अगर गुरु नानक पूरा था तो उसको भी पता होगा। तो मैंने फिर इसके कारण ये सब जो बातें थी इनके सवाल ढूंढने के लिए फिर मैं गुरु ग्रंथ साहब लेकर आया। तो उसके पहले तो मैं ये ढूंढा कि परमात्मा साकार है। बारह सौ सतवंजा पन्ने पर लिखा हुआ है कि ਬਾਗੇ ਕਾਪੜ ਬੋਲੇ ਬੈਣ, ਲੰਮਾ ਨੱਕ ਤੇ ਕਾਲੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣ, ਕਬੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖਿਆ ਭੈਣ। ਬਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਿਹਦੀਆਂ ਕਾਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ, ਸੋਹਣਾ ਮੂੰਹ ਆ, ਮਿੱਠੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਚਿੱਟਾ ਦੁੱਧ ਵਰਗਾ ਰੰਗ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਤਸਵੀਰ ਨਾਨਕ ਨੇ, ਨਾਨਕ ਜੀ ਨੇ ਖਿੱਚੀ ਪਈ ਹੈ। फिर दूसरी एक पाँच सौ सताहठ पन्ने पे लिखा हुआ है कि ਸੋਹਣਾ ਨੱਕ ਤੇ ਲੰਬੜੇ ਤੇਰੇ ਵਾਲਾਂ। और फिर क्या लिखा है कि ਤੇਰੇ ਸੋਨੇ ਦੀ ਮਾਲਾ ਪਹਿਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਸਰੀਰ ਸੁਨਹਿਰੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸੋਨੇ ਰੰਗੇ ਨੇ ਤੇ ਤੂੰ ਹੰਸ ਵਾਂਗੂ ਠਿਮਕ ਠਿਮਕ ਤੁਰਦਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਪੰਜ ਸੌ ਸਤਾਹਠ ਪੰਨੇ ਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇਖ ਲਵੇ ਇਹ। ਤੇ ਮੰਨ ਲਓ ਉਥੋਂ ਸਿੱਧ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹ ਸਾਕਾਰ ਹੈ। क्योंकि जे फिर मैंने क्या देखा कि ये कहते हैं गुरु नानक देव जी का कोई गुरु नहीं है। ये सारे लोग ढिंढोरा पीट रहे हैं कि गुरु नानक देव जी का कोई गुरु नहीं है। तो तो दो सौ सताई पन्ने पे मैंने पढ़ा, गुरु नानक देव जी आप खुद कहते हैं, क्या कहते हैं? सतगुर देखा, जैसे मैं आपको देख रहा हूं, सतगुर देखा दीक्षा लीनी। दीक्षा का मतलब है मैंने उससे इनिशिएशन ली, मंत्र लिया।
ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਖਿਆ ਦੀਖਿਆ ਲੀਨੀ, ਮਨ ਤਨ ਅਰਪਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਣਾ ਆਪ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮਨ ਤਨ ਅਰਪਿਓ ਅੰਤਰਗਤ ਕੀਨੀ। ਫੇਰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਗਤ ਮਿੱਤ ਪਾਈ ਆਤਮ ਚੀਨੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਫੇਰ ਮੇਰੀ ਗਤੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਕਿਹਨੇ ਦਵਾਈ? ਗੁਰੂ ਨੇ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦਾ ਗੁਰੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਫੇਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਸੁਰਤ ਧੁਨ ਚੇਲਾ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਹੀ ਨੇ, ਉਹੀ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹੀ ਮਤਲਬ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਮੰਤਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ, ਤੇ ਆਪ ਸਾਰੇ ਟੋਲੇ ਜਿੰਨੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਪੰਜ ਬੰਦੇ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਉਂਦੇ ਆ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਉਹ ਤੋਂ, ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਪੂਰਨਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਹਨੂੰ ਅਰਪਣ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗਤੀ ਮਿਲੀ ਹੈ।
सर अभी आप बता रहे थे कि पूरा सिख समाज परमात्मा को निराकार मानता है और गुरु ग्रंथ साहिब में परमात्मा को साकार लिखा हुआ है, और अभी आप बता रहे हैं कि गुरु नानक जी ने भी गुरु धारण किया था, तो क्या आप बता सकते हैं कि गुरु नानक देव जी के पूज्य गुरुदेव जी का क्या नाम था?
ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਜੀ। देखो जी, जो जहाँ पर मेरे को पता आकर चला, क्योंकि सिख समाज में तो वो मिलनी नहीं थी बात, जहाँ पर satguru sant rampal ji Maharaj तत्ववेत्ता संत जी ने हमको बताया, क्या बताया कि जो गुरु नानक का गुरु था वो जिंदा महात्मा था, क्योंकि परमात्मा जब भी ऊपर से आता है, जिसको भी दर्शन देते हैं तो जिंदा महात्मा के रूप में आते हैं, चाहे वो धर्मदास हो, चाहे वो मलूक दास हो, चाहे वो दादू दास हो, चाहे मतलब वो अपना ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ ਹੋਣ। ਤੇ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਮਿਲੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ। ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿੰਦਾ ਮਹਾਤਮਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬਤਾਇਆ, Satguru Rampal ji Maharaj ਜੀ ਨੇ ਬਰਵਾਲੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਜੇ बताया, जब वेदों में सिद्ध कर दिया, गीता में सिद्ध कर दिया कि वो जिंदा महात्मा जिसकी डेफिनेशन लिखी हुई है वेदों में कि वो जिंदा महात्मा कबीर साहब आप है, वो कभी भी होता है, वो सभी के दुख दूर करता है, वो सभी के अंग बदल देता है, वो मुर्दे को जिंदा करता है। और जो उसका बरसाया होया संत होता है, क्योंकि संत कौन होता है, जैसे अपने वो लिखा है वाणी में, गरीबदास जी की वाणी में क्या लिखा है, ਸੰਤ ਸਾਹਿਬ ਏਕ ਸਰੀਰਾ, ਗੁਰੂ ਬਿਨ ਲਾਗੇ ਨਾ ਤੀਰਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਗੁਰੂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਹੋਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸੰਤਨ ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਂ ਅੰਤਰ ਕਿਛ ਨਾਹੀ, ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਘਰ ਸੰਤਨ ਕੇ ਮਾਹੀ। ਜੇ बैठा है वो कबीर रामपाल। मैंने सोचा जब गुरुजी बोलते हैं Satguru Rampal ji कि तेरा रामपाल अज्ञान किया satlok का वासी, अगर वो satlok का वासी है तो वो तो satlok में रह गया, तो फिर ये कौन है? तो फिर मैंने अपने भक्ति के अनुभव से मैं ये कह सकता हूँ, मेरे को जलवा जो दिखाया, कई गल्लां ऐसी होती हैं जो संसार में नहीं बताई जाती। फिर वो मतलब जो है कबीर साहब गुरु महाराज अपने जो हैं Satguru Rampal ji Maharaj, इनके शरीर में आकर अपने आप कबीर साहब बैठे हैं। ये पूर्ण कबीर परमात्मा हैं। अगर किसी ने देखना है तो अपनी भक्ति करे, अनुभव से देखे। नानक जी के गुरु जो हैं वो कबीर साहब ही हैं, क्योंकि गुरु जी ने और जो इतिहास है, ये कहते हैं इतिहास में तो कहीं मिलनी होती नहीं है। देखो जी, जब कबीर साहब जो पहली दासी है गुरु नानक देव जी की, वो कांसी की है। कांसी में गए और वाणी लेकर आए और वहाँ पर ही उनको सतनाम दिया। बेई नदी की ये साखी सुनाते हैं कि वो सच्ची है। बेई नदी से संत जो था उनको ले गया satlok में। जो satlok में लेकर गया तो आकर उनको सतनाम का मंत्र दिया। बिल्कुल ठीक है। तो अब अब ये मुकर रहे हैं, वो साखी साखी सुनाने हट गए हैं। क्यों? इनका पोल खुल रहा है। अब जो भाई बाले की साखी है उसमें लिखा हुआ है कि जो बेई नदी की साखी है उसमें ये सारा वर्णन है कि कैसे कबीर साहब जिंदा रूप, जिंदा महात्मा के रूप में गुरु नानक देव जी को satlok लेकर गए और उसको वहाँ से नाम दे के लेकर गए। वो कहता वहाँ बोला जब झांकी देखी, झांकी देख कबीर की, नानक कीती वाह वाह सिੱਖਾਂ ਕੇ ਗਲ ਪੜੀ ਕੌਣ ਛਟਾਵੇ ਤਾ। ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਕਹਿਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਹ ਗੁਰੂ ਵਾਹ ਗੁਰੂ। ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ? ਜਦੋਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਗਏ ਉੱਤੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਉੱਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਰ ਆ, ਤੇ ਆਹ ਤਖਤ ਤੇ ਹੋਰ ਬੈਠਾ, ਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਚੌਰ ਆ ਇਹ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਰ ਆ, ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਬਈ? ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਚੌਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਉਹ ਤਖਤ ਵਾਲੇ 'ਚ ਸਮਾ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਤਖਤ ਵਾਲਾ ਉੱਠਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਥੱਲਿਓਂ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਤਖਤ ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਝਾਕੀ ਦੇਖੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਬੋਲੇ ਵਾਹ ਗੁਰੂ ਵਾਹ ਗੁਰੂ ਵਾਹ ਗੁਰੂ, और ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ उस वाह गुरु को अपना गुरमंत्र बना लिया। गुरु नानक देव जी ने अपने गुरु के बारे में, परमात्मा के बारे में दो जगह पूरा, एक जगह पर तो नाम ही लिख दिया। क्या लिखा है? पहला तो गुरु गुरु ग्रंथ साहब के पन्ना नंबर चौबीस में लिखा है कि दानक रूप रहा करतार, फाई सूत मलूकी वेस, ये ठगवाड़ा ठगी देश। ਤੁਸੀਂ देखो भी वो सारा जो शब्द है वो अपने गुरु की उस्तत में लिखा हुआ है। और जो है अपना सत्त सौ इक्की पन्ने पे तो नाम ही लिख दिया, हक्का कबीर करीम तू बे है परवरदिगार। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਪਰਵਰਦਗਾਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਇੱਕੋ ਹੀ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਵਰਦਗਾਰ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਾਲਦਾ ਸਾਰੀ ਨੂੰ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪਰਵਰਦਗਾਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਬੀਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਹੀ ਪਰਵਰਦਗਾਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਸੱਚਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਸੱਚ ਹੈ ਤੇ ਮੰਨ ਲਓ ਤੂੰ ਹੀ ਮੰਨ ਲਓ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਾਲਣਹਾਰ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਬਹੁਤੀ।
से अभी जैसे ये बता रहे थे भगत जी के एक वाणी है गुरु ग्रंथ साहिब में, नीच जात परदेसी मेरा छिन आवे
हाँ जी,
ਖਿਨ ਆਵੇ ਤਿਨ ਜਾਵੇ, ਖਿਨ ਨਹੀਂ ਖਿਨ ਆਵੇ ਤਿਨ ਜਾਵੇ,
छिन जावे, और ताकि संगत नानक रहंदा कैसे मुड्ढा पावे।
ਕਿਉਂ ਕਰ ਮੂੜਾ ਪਾਵੇ।
तो आपका कहने का मतलब है कि जो अब तक सिख धर्म में भ्रांति फैली हुई थी कि नानक जी का कोई गुरु नहीं था, तो ये गुरु ग्रंथ साहिब में ही वर्णन है कि कबीर परमात्मा ने ही नानक जी को नाम उपदेश दिया था और वही उनके गुरु थे।
गुरु थे बिल्कुल।
और अभी जैसे आप बता रहे थे कि सिख धर्म में एक भ्रांति फैली हुई कि परमात्मा निराकार है, तो वो भी गुरु ग्रंथ साहिब में वर्णन है कि परमात्मा साकार है। और अभी आप कह रहे थे कि जाकी वेख कबीर दी नानक की वाह, और वाह सिक्कां दे गल पड़ी अब कौन छुटावे ता। तो क्या ये जो सिख धर्म में आजकल जो मंत्र फैला हुआ है या जो जाप जपते हैं वाहे गुरु वाहे गुरु, वो क्या है वाहे गुरु?
देखो जी, जैसे हम सत साहब कहते हैं, ये कहते हैं वाहिगुरु, वाहिगुरु का अर्थ इनके लिए है परमात्मा, पर इनको ये पता नहीं वो वाहिगुरु कौन है। जिस दिन मेरे को गुरुजी ने सार नाम दिया था तो उस दिन बताया था कि बेटा ये वाहिगुरु है वो, जिस, क्योंकि जो गुरु नानक देव जी की वाणी है वो संकेतक वाणी है। वहाँ पर जो सतनाम लिखा है वो दो नाम का मंत्र है, दो नाम का मंत्र गुरु जी ने बताया हुआ है, अपनी किताबों में लिखा हुआ है। और दो, दो फिर जो समुद्र की साखी है उसमें भी वर्णन किया है कि गुरु नानक देव जी ने वो जपा था और भाई बाले मर्दाने को कहा तो हमने नहीं जपना जे। जब वो जपने लगा तो मर्दाना डूबने लगा, तो उसमें गुरु नानक जी बोले कि तू ये क्यों जप रहा है, तू गुरु की करनी वल ना जा, गुरु की कहनी वल जा, गुरु का हुक्म मन। ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਬਾਲਾ ਸੀ ਉਹ ਫਿਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਤਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੰਤਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਜੈਸੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ बताया है, बंदी छोड़ Satguru Rampal ji Maharaj ने बताया है कि उसके साथ जो इंसान सिखी मर्यादा में रहकर अपनी भक्ति कर रहा है तो वो भी जन्म पा रहा है सिख का अभी तक।
तो मैं सिख जगत जो है उसके बारे में ये ही कहूँगा कि ये बम्बल भूसे छोड़ दें, क्योंकि गुरु नानक देव जी के बाद अब पूर्ण परमात्मा के रूप में जो है बंदी छोड़ Satguru Rampal Ji Maharaj आए हैं, जिन्होंने सारे दुख दूर कर दिए हैं, सभी दुनिया के दुख दूर कर रहे हैं।
सर, गुरु ग्रंथ साहिब में कहीं पे पूर्ण संत की पहचान भी लिखी हुई है।
हाँ जी, पूर्ण संत की पहचान ये लिखी है कि सास ग्रास ना बिसरे, हर नामा मन मंत, धन से सेई नानका सोई पूर्ण संत। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਸ ਗਰਾਸ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਿਆਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ਲੋਕ ਹੈ ਵੀ ਨਾਮ ਖਾਤੇ ਨਾਮ ਪੀਤੇ ਨਾਮ ਸੋਬਤ ਜਾਗਵੇ, ਨਾਮ ਉਠਤ ਨਾਮ ਬੈਠਤ ਨਾਮ ਸੇਤੀ ਲਾਗਵੇ। तीनों नाम के बारे में गुरु नानक देव जी ने अपनी वाणी में लिखा हुआ है। पहला तो वो बोलते हैं कि सोई गुरु पूरा कहावे, जो दो अक्षर का भेद बतावे, एक छड़ावे एक लिखावे तो प्राणी निज घर जावे। जे गुरु ग्रंथ साहब में वाणी नहीं है, मगर उन्होंने गुरु ग्रंथ साहब के ना लगा दी है, ये जो है अपने ब्यास वाले, तो उनमें क्या गुरु ग्रंथ साहब में क्या लिखा है? जे तू पढ़िया पंडित बीना, दोए अखर दोए नामा, प्रणवत नानक एक लंघावै, जेकर सच समावा। ਇਹ ਹੈ ਸਤਨਾਮ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਨਾਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਮਤਲਬ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੀਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਾ, ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਨੇ ਗਿਆਰਾਂ ਸੌ, ਬਾਰਾਂ ਸੌ ਇਕਾਨਵੇਂ ਸਫੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਪੰਜ ਨਾਮ ਜੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੇ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਲੱਭ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪ ਘਰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਵੇ, ਘਰ ਮੇ ਘਰ ਦਿਖਾਏ ਦੇ, ਸੋ ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਸੁਜਾਨ, ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਧੁਨ ਘਰ ਧੁਨ ਬਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਪੰਜ ਸ਼ਬਦਾਂ ਬਾਰੇ ਉੱਥੇ ਵਰਣਨ ਆਉਂਦਾ, ਸੰਕੇਤ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਘਰ ਸੁਭਾਗੇ ਘਰ ਸੁਭਾਗੇ ਸ਼ਬਦ ਬਾਜੇ ਕਲਾ ਜਿਤ ਕਰ ਧਾਰੀਐ, ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੇ ਲਾਗੇ। ਇਹ ਪੰਜ ਨਾਮਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਡੇਰਿਆਂ ਤੇ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇ ਇਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੇ। ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿੱਥੇ ਜੀ? ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਵੇਂ ਨੀਚ ਜਾਤ ਪਰਦੇਸੀ ਮੇਰਾ ਛਿਨ ਆਵੇ ਛਿਨ ਜਾਵੇ ਵੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ, ਐਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਜੇ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਗੀਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਬ੍ਰਿਜ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਛ- ਆਪਣੇ 62ਵੇਂ ਸ਼ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬ੍ਰਿਜ ਦਾ ਮਾਇਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਣਾ ਕਰ ਦਿਆ ਹੈ, ਜਾਣਾ ਹੈ। ਅਨੁਤਮਾਮ ਦਾ ਅਰਥ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਨੁੱਤਮ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਉੱਤਮ ਲਗਾ ਦਿਆ।
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਿਰਫ ਦੋ ਅਰਥ ਬਦਲ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ, ਦੋ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਅਰਥ ਲਗਾ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ? ਹੱਕਾ ਕਬੀਰ ਕਰੀਮ ਤੂੰ, ਇਹ ਕਬੀਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੱਡਾ, ਕਬੀਰ ਨੂੰ ਇਹ ਵੱਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਕਬੀਰ ਦਾ ਜੇਕਰ ਪ੍ਰਾਪਰ ਨਾਮ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਕਬੀਰ ਹੀ ਲਿਖ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਸਿੱਧ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਗੁਰੂ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਨੇ। ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਧਾਨਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾਰ 24 ਪੰਨੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਧਾਨਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਯੂਪੀ ਦੀ ਬੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਨਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਲਾਹਾ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਥ ਕੀ ਲਾਏ ਨੇ? ਸਾਇੰਸੀ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਇੰਸੀ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦਾ। ਜੇ ਉਹਦਾ ਅਸਲੀ ਰੂਪ ਮੰਨ ਲਓ ਅਸਲੀ ਅਰਥ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਧਾਨਕ ਨੂੰ ਜਲਾਹਾ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੋ ਥਿਊਰੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜੂਗੀ ਤੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਸਭ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜੂਗਾ।
सर, परम संत Satguru Rampal ji Maharaj से नाम उपदेश लेने के बाद आपको शारीरिक सुख मिला, आपको आध्यात्मिक लाभ मिला, आपको आर्थिक लाभ मिला। और जहाँ तक अभी आप बता रहे हैं कि परम संत Satguru Rampal ji Maharaj से नाम उपदेश लेने के बाद ही आपको गुरु ग्रंथ साहिब के गूढ़ रहस्यों के बारे में पता चला। आपको पता चला कि गुरु ग्रंथ साहिब में लिखा हुआ परमात्मा साकार है, जबकि सिख धर्म अब तक मानता था कि परमात्मा निराकार है। गुरु ग्रंथ साहिब में आप बता रहे कि लिखा हुआ है कि गुरु नानक देव जी के जो पूज्य गुरु जी थे उनका नाम कबीर जी था, जबकि सिख धर्म में मानते हैं कि भ्रांतियाँ फैली हुई कि गुरु नानक जी का कोई गुरु नहीं था। तो ये सब बातों की जानकारी आपने आपको मिली, आपको पता चला कि सतनाम क्या है, आपको पता चला कि जीव की मुक्ति कैसे हो सकती है, तीन नाम से कैसे हो सकती है, पांच नाम क्या हैं। आप उन पांच नामों की जानकारी के लिए पूरे सिख धर्म के गुरुओं के पास भटक लिए थे, लेकिन आपको परम संत Satguru Rampal ji Maharaj ने ही आपको बताया कि पांच नाम क्या होते हैं। तो सर, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि भगत समाज को या सिख समाज से जिससे आप जुड़े हुए हैं, उन्हें आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
1328 ਪੰਨੇ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਅਗਨੇ ਬਿੰਬ ਪਵਨੇ ਕੀ ਬਾਣੀ, ਤੀਨ ਨਾਮ ਕੇ ਦਾਸਾ, ਤੇ ਤਸਕਰ ਜੇ ਨਾਮ ਨਾ ਲੇਵੈ ਵਾਸੈ ਕੋਟ ਪਚਾਸਾ। ਵੀ ਉਹਦੇ ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਪਣ ਵਾਲੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਪਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪਾਰ ਲੱਗੋਗੇ। ਫਿਰ ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਤਿੰਨ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਗੀਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਗੀਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤਿੰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸਬੂਤ ਵੀ ਮੈਂ ਲੱਭ ਲਿਆ। ਉਹ ਵੀ ਸਬੂਤ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਹਉਮੈ ਮਮਤਾ ਲੋਭ ਬਨਾਸਨ, ਹਉਮੈ ਮਮਤਾ ਲੋਭ ਬਨਾਸਨ, ਨੌ ਦਰ ਮੁਕਤੇ ਦਸਵੇਂ ਆਸਣ, ਉੱਪਰ ਪਰੈ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਪਰੇ ਬੈਠਾ, ਪਰੇ ਅਪਰੰਪਰ ਇੱਕ ਤੀਜਾ ਬੈਠਾ, ਪਰੇ ਅਪਰੰਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਪਰ, ਜਿਨ ਆਪੇ ਆਪ ਉਪਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਵਾਲਾ। ਜਾਣੀ ਜੋ ਗੱਲ ਗੀਤਾ ਨੇ ਕਹੀ, ਜੋ ਗੱਲ ਵੇਦਾਂ ਨੇ ਕਹੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਜੀਆਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਮੋਤੀਆ ਬਿੰਬ ਲਾਹ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਗਿਆਨ ਯੋਗ ਮੇਰਾ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਿੰਬ ਸੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਗਿਆਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਬਈ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਵਧੀਆ ਪੁੰਨਦਾਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸੁੱਖ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਨੇਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਮਨੁੱਖ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਦੋਂ ਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਓ Satguru Rampal Ji Maharaj ਕੋਲੇ, ਬਰਵਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਤਾਰਨ ਦੇ ਦਾ ਤਾਰਨ ਦਾ ਸੰਕਲਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾਮ ਦੀਖਿਆ ਲਓ। ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਦਾ ਦਾਸ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਸਿਰਫ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ। You can found in everywhere all over the universal.
Sir कुछ और बताना चाहेंगे आप परम संत Satguru Rampal Ji Maharaj के बारे में या उनकी भक्ति के बारे में?
हाँ जी, देखो जी, मेरे को पूछा गया है कि भक्ति के बारे में बताओ जो Satguru Rampal Ji Maharaj जी से मिली है। अभी अभी दो बातें हुई हैं, अभी अभी थोड़े दिन हुए भक्ति करते हुए, तो मेरे पास वर्मा जी आ गए। जब वर्मा जी आ गए तो मेरे को बोले, अपने ब्रह्मलोक में ले गए वो, जहाँ से जो सारे दुनिया के ग्रंथ आए हुए हैं वो सभी को पढ़ते हुए, दाऊद को पढ़ता दिखाया, इब्राहिम को पढ़ता दिखाया, मोहम्मद साहब को पढ़ता दिखाया, गुरुओं को पढ़ता दिखाया, ते मेरे को बाइबल पढ़ते दिखाए अपने ईसा मसीह जी, तो सारे ग्रंथ दिखाए। उसके बाद कहता ये देख रहे हो आप क्या हो रहा है? मैं कहा हाँ जी बताओ। मैं कहा ये सब ग्रंथ पढ़ रहे हैं जो इन्होंने भेजे हैं नीचे। वो कहता ये ग्रंथ मैंने दिए थे इनको। मैं कहा ठीक है जी। तो कहते भी तेरा जो गुरु है Satguru Rampal Ji Maharaj जो तेरा गुरु है, उसने तेरे को गुरु नानक जी देव जी के बारे में, उनकी भक्ति में के बारे में, उनके नाम के बारे में, उनके गुरु के बारे में सारा कुछ तेरे को बता दिया। और गुरु ग्रंथ साहब में जो रहस्य लुके हुए थे वो भी तेरे को समझा दिए। अब तू बैठा क्यों हाथ पे हाथ रख के बैठा है, दुनिया को सारा कुछ समझा दे। तो मैंने हंसकर कहा उसको, अच्छा तू मेरे को डुबोने के लिए आया है कि तारने के लिए आया है? तो वो कहने लगा क्या बात? मैं कहा मैं गुरु नहीं बनना चाहता, मेरा satguru तारने के लिए आया है, जिसने मेरे को ये ज्ञान दिया है वो ही सारी दुनिया को तारेगा। मैं तो अपना तरना है भाई, मैं तो satlok जाना है, मैं ये काम नहीं करना। तो मेरे आगे वो हथ बन के चला गया। तो मैं जब ये सारी बात गुरुजी से बताई तो गुरुजी कहते बेटा आपकी परीक्षा थी, आप उसमें पास हो गए।
और अब नवी नवी बात हुई, दस पंद्रह दिन एक ऐसा जीव आया करे, वो कभी विष्णु का रूप धारण कर लिया करे, कभी शिव जी का, कभी कैसा कभी कैसा। तो मेरे को बहुत satlok के सवाल करा करे और दिखा दिया करे, ये देखो सेब लगे हुए हैं, ये दूध की नदियाँ हैं, ये फलां है, ये कामधेन गऊ खड़ी है और आप जो चाहो तो ले सकते हो, हैं। मगर बात एक पूछनी चाहता हूँ मैं, ये कहने लगा कि जब ये खाओगे आप, भर लोगे पेट, तो आपका जो है आपकी व्यवस्था कहाँ जाएगी? तो मैंने कहा भी अगर मैं जवाब कोई गलत मलत दे दिया तो मेरे गुरुजी गुस्सा हो जाएंगे। पहले तो हमको सभी को ये कहा हुआ है ना कि अगर कोई ऐसी बात हो जाए तो आपने नाम जपना है, अगर कोई ऐसी वैसी चीज़ होगी तो चली जाएगी, तो नहीं आपने बात करनी, क्या बात है। तो हम उनसे बात करें, वो हर रोज़ एक नया बन के आ जा करे। कभी क्या करे, ये तुम्हारे घर हैं, इन घरों में आपकी फैमिली बसेगी, उस फैमिली में आप कैसे बच्चे पैदा करोगे, क्या करोगे। हुण गुरुजी ने तो आपको बताया हुआ था, सभी को मालूम है वो, मगर मैं डरता हुआ कोई जवाब ना दे सका। पंद्रह दिन वो मेरी जान खाते रहे और एक नवा रोज आता रहा। फिर एक दिन मैंने कहा कि लाभदास जी तो तेरे को पागल कर देंगे। तो मैंने क्या कहा कि अच्छा कोई बात नहीं, मैं अपने Satguru Rampal ji Maharaj बरवाला वाला से अब पूछ के बताऊं सारा कुछ तेरे को, सारे सवालों का जवाब कल को मिल जाएगा, सभी ने आ जाना। तो वो पंद्रह आदमी टोला बना के मेरे पास आ गए। जब पंद्रह आदमी टोला बना के आ गए तो कहते हाँ भी बता। मैं गुरुजी से पूछ रखा था, गुरुजी ने एक मिनट में गुंडी खोल दी। क्या बोले कि बेटा वहाँ तो सब कुछ तेज पुंज का है, वहाँ व्यवस्था कहाँ बनेगी जब उधर ही नहीं है। चलो अखे बाकी मैं जो चीज़ें मांगनी है वो शब्द शक्ति आपको मिली होगी, शब्द से जो मर्जी मांगो जो मर्जी लो। तो मैंने जब ये बताई, वो कहते आपके गुरु पूरे हैं सत साहब। ये बात मैं आज ही गुरु जी को मिलने के समय बताई तो गुरु जी कहते जय बंदी छोड़ की।
जय बंदी छोड़ के।